हाय दोस्तों, A for channel में आपका स्वागत है। Dosto Aaj Mai Aap ko bataunga ki aap facebook ka account kaise banayenge या फिर आईडी कैसे बनाते हैं फेसबुक की। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको फेसबुक जो एप्लीकेशन है उसको आपको ओपन कर लेना है। तो चलिए हमने फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन किया। अब आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आता है, यानी कि इसका पेज लुकिंग देखने को मिल जाते हैं। अब आपको अकाउंट बनाना है तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखिए जहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट न्यू फेसबुक अकाउंट, जहाँ पे लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आता है और यहाँ पे आएगा कि ज्वाइन फेसबुक, और यहाँ पे देखेंगे we help you to create एक new account in a few days easy step, यानी कि यहाँ पे बोल रहा है कि आपको एक अकाउंट बनाने के लिए इजी स्टेप करना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपको फेसबुक एक अपना तरफ से आपको बताता है कि किस तरीके से आप अपने अकाउंट को बना पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर दीजिए। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट वाला ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है what is your name, यानी कि आपका नाम क्या है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि enter the name you use in the life, यानी कि आप जो अपनी ज़िंदगी में अपना नेम यूज करने लाइफ, और यहाँ पे असल नेम रियल नेम, वही रियल नेम को यहाँ पे डालना है, अपना जो नेम है आपका असली नेम। तो यहाँ पे आपको दो फर्स्ट नेम डालना है और यहाँ पे आपको सर नेम में आपको जो भी सर नेम है रमेश, और यहाँ पे जितना भी सर नेम में है कुमार या कुछ भी तो आप डाल दीजिए। तो चलिए हम यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम और सेकेंड नेम लिख लेंगे। दोस्तों हमने यहाँ पे फर्स्ट नेम और सेकेंड नेम लिख लिया। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोल रहा है कि what is your date of birth, यानी कि आपका डेट ऑफ बर्थ कब है, आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। तो पहले जो भी तारीख है वो आप सेलेक्ट कीजिए। मंथ कौन सा महीने में आपका डेट ऑफ बर्थ है वो सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे अपने सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद साल सेलेक्ट करेंगे जो साल में है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना साल को भी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपसे पूछेगा कि what is your general, अगर आप फीमेल हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, इस पे टिक मार्क कीजिएगा। अगर आप मेल हैं तो इस पे टिक मार्क कीजिए। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे मेल हैं तो यहाँ पे नीचे वाला सेलेक्ट करेंगे। जैसे सेलेक्ट करेंगे उसके बाद नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आ रहा है कि एंटर योर मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर देना है। अगर आप चाहते हैं मोबाइल नंबर नहीं देना तो आप ईमेल आईडी भी दे सकते हैं। नीचे लिखा हुआ है Sign up with email address. तो चलिए हम यहाँ पे फ़ोन नंबर डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे बोल रहा है कि चॉइस ए पासवर्ड, यहाँ पे बोल रहा है कि create a password within at the last छः लेटर का होना चाहिए। तो चलिए हम अपने पासवर्ड को स्ट्रॉन्ग बना लेते हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको ईमेल आईडी एक ऑप्शन मिल रहा है, लेकिन हमें ईमेल आईडी ऐड नहीं करना है, तो हम स्किप वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे साइन अप वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब ये देखिए दो, दोस्तों हमारा जो अकाउंट है वो क्रिएट हो रहा है, यानी कि आप फेसबुक अकाउंट बना सकते हैं।